पूरी पूरी संभावना बनी हुई है कि हमास के साथ हिजबुला भी इस जंग में कूच सकता है लेकिन इस्राइल पहले ही चेतावनी दे चुका है कि हिजबुला का ये फैसला उसके लिए आत्म खाती साबित हो सकता है लेकिन बड़ा सवाल ये है कि इस्राइल की फौज के आगे आखिर हिजबुला कितना ताकतवर साबित हो सकता है तो इसको लेकर इसराइल के एक Think Tank National Security Studies यानी INSS ने बड़ा दावा किया है INSS का दावा है कि हिजबुला के पास दो लाख रॉकेट और एक लाख तक लड़ाके हैं हिजबुला को इरान से फंडिंग और हत्यार मिलते हैं हिजबुला में 50,000 से लेकर एक लाख तक नियमित लड़ाके और रिजर्वेस्ट हैं INSS की रिपोर्ट के मताबिक हिजबुला के पास करीब 40,000 ग्रेट टाइप रॉकेट जिनकी रेंज 15 से 20 किलोमीटर तक और करीब 80,000 मीडियम लॉंग रेंज रॉकेट जो 100 किलोमीटर तक जा सकते हैं और करीब 30,000 रॉकेट और लॉंग रेंज मिसाइल हैं जो 200 से 300 किलोमीटर तक का दाइरा कवर कर सकती हैं इसके अलावा हिजबुला के पास सैक्डो फते 110 मिसाइले हैं जो कामरेंज वाली फ्यूल बेलेस्टिक मिसाइले हैं इन मिसाइलों को इरान ने बनाया है ये मिसाइले 500 किलोग्राम तक विसफोटक जीपियस आधारित नविगेशन तकनीक से लिजा सकती हैं इन मिसाइलों की सटीकता और विध्वनसक शमता काफी ज्यादा है INSS की रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि हिजबुला के पास उच गुडवत्ता वाले C-802 जमीन से हवा में वार करने वाली मिसाइले हैं जो चीन की बनी है इसके अलावा हिजबुला के पास रूस की याखोट और उननत किस्म वाली कॉर्नेट एंटी टैंक मिसाइल भी है जो मोटर बम और एंटी एरक्राफ मिसाइल ऐसे 17 और ऐसे 22 वेरियंट को लांच करने में सक्षम है ये मिसाइले ड्रोन और हेलिकॉप्टर्स को उड़ा सकती है लेकिन हकीकत में हिजबुला के पास कितने और कौन-कौन से हत्यार मौजूद है इसका कोई आधिकार एक आकड़ा मौजूद नहीं है वहीं इसराइल पर हमले को लेकर अमेरिका से लेकर मिडिल इस्ट के कई देश हिजबुला को इस युद्ध से दूर रहने के लिए कह रहे हैं लेकिन हिजबुला के डिप्टि चीफ नयायम कासिम ने कह दिया है कि हिजबुला को अपनी जिम्मेधारी पूरी तरह से पता है और हम तैयार हैं और पूरी तरह से तैयार है वहीं इसराइल के रक्षा मंत्री योव गैलेंट का कहना है कि IDF को उत्री फ्रंट पर हिजबुल्ला का सामना करने के लिए तैयार रहना है क्योंकि हिजबुल्ला हमास से दस गुना ज्यादा ताकतवर है और यहीं वज़य है कि अब इसराइल अपने उत्री फ्रंट पर भारी संख्या में फोर्स और हत्यारों की तैनाती कर रहा है